नमस्कार बच्चो मैं हरी सर एक बार फिर आप सभी बच्चो का चलो कदम बड़ाई चैनल पर स्वागत करता हूँ और आईए चलते हम आज एक न्यू एक्सरसाइज में एक्सरसाइज 4.1 और क्लास 8 का ये मैथ है बच्चो एंची आटी का और यहां पर देखें मैंने हमेशा की तरह पहले से लिखा वाई construct the flowing quadilators यहां पर आप देख सकते हैं और हमें quadilator की construction करनी है बच्चो जैसे जैसे बनानाय वैसे ही लिखना होता है तकरीबन जाद तर श्कूलों में बच्चो step of construction नहीं लिखवा है जाते हैं दोब सबसे पहले आपको क्या करना होगा एक rough figure आप बनाएंगे बिल्कुल rough figure जी हाँ rough figure एक बना लीजिए एक छोड़ी सी figure आप बना लीजिए इस type से rough figure और इस पर जो नाम लिखने हैं ये आप देख सकते हैं इस पर जो नाम लिखने ABCD या तो clockwise लिखिए ये anti-clockwise लिखिए आईए मैं इसमें clockwise लिख देता हूँ ठीके बच्चों यहाँ पर ABCD इस type से मैं इसमें नाम लिख देता हूँ और ताकि ये रख figure हम इसलिए बनाते हैं ताकि कोई भी figure अब आप बनाएंगे figure तो इसको देख के हम बनाएंगे और बिल्कुल accurate बनेगे ठीके बच्चों इसमें देखिए AB इसमें side given है साथ BC भी given है CD given है AD given है और साथ में AC भी given है यहाँ पर ये AC ठीके बच्चों तो इसमें से आप कोई भी side आप पहले इसमें draw कर सकते हैं यहाँ पर बनाने के लिए तो आए सबसे पहले मैं AC draw कर लेता हूँ ठीके बच्चों यहाँ पर आपको जो चाहिए वो एक scale चाहिएगा और एक black pen ले सकते हैं पतले वाला ले सकते हैं और साथ ही आपको एक परकार और एक pencil चाहिए इसको construction करने के लिए और साथ ही eraser और sharpener भी साथ रखी आए बच्चों यहाँ पर आप जो देख रहे हैं यह जो नजदिक नजदिक आप देख रहे हैं इस centimeter बोलते हैं और यह second side में आप देख रहे हैं यह inch होते हैं ठीके बच्चों हमें centimeter में बनाना है तो सबसे पहले हम AC जो है इसमें 7 centimeter इसमें given है यह 7 centimeter यहाँ पर मैं लिख देता हूँ यह देखिए यहाँ पर यह मैंने 7 centimeter लिख दिया है और साथ ही A B की चलो अब यह भी लिख लेते हैं 4.5 centimeter BC जो है 5.5 centimeter है और CD इसमें 4 centimeter और AD जो है इसके अंदर 6 centimeter है ठीके बच्चों यह रफ फिगर बनाने के बाद आपको यहाँ पर मैं बताता हूँ कैसे क्या करना देखिए सबसे पहले मालनी जिए हम AC ड्रो करते हैं यहाँ पर AC जो है वो है 7 centimeter तो हम क्या करेंगे यहाँ पर यह देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ इसको थोड़ा सा उपर ले जाता हूँ यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो यह जीरो है यहाँ पर आप यह इस टाइप से पैन को घुमा दीजिए यह पैंसिल को और 7 centimeter तो 7 पर जाकर यह यहाँ पर इस परकार से गुमा दीजिए थोड़ा सा गुमाने से बच्चो यह होगा यहाँ पर एक छोटा सा खड़ा बन जाएगा और जब आप इसको ऐसे ड्रो करेंगे तो वह वह यह पर जाकर थोड़ा सा रुक जाता है इसलिए यह से एकुरेट बनती है तो बच्चो यह हो गई AC ठीक है बच्चो यहाँ पर मैं इसको नाम दे देता हूँ AC ठीक है AC और यह 7 cm आमने इसमें ड्रो कर लिए है ठीक है बच्चो अब हमें करना क्या होगा AB देखे यहाँ पर ऊपर B आएगा ABCD इस टाइप से यह बन रहा है तो हम क्या करेंगे AB ठीक है अब आप हम कैमपास का यूज करेंगे और यहाँ पर देखिए with center A and take radius AB 4.5 cm ठीक है यहाँ पर यह आप देख सकते हैं मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर यह 4.5 है और यहाँ पर आप इसको पूरा यह खोलेंगे यह देखिए तो with center A and take radius इस परकार से draw an arc of a circle ठीक है 4.5 यह यह हमने लिए AB अब देखिए यहाँ पर BC और B ठीक है अब C से with center C and take radius 5.5 ठीक है बच्चो यहाँ पर C पर यह 5.5 है और मैं इसको यह ले लेता हूँ 5.5 with center C and take radius BC equal 5.5 cm draw another arc which intersect first arc at B ठीक है यहाँ पर यह B पर intersect कर गई ठीक है बच्चो एक तो यह हो गया उपर हमने जो बनाया अब देखिए ABCD नीचे आएगा तो AD देखिए 6 cm है अब हम यहाँ पर फिर लेंगे and take radius AD equal 6 cm draw an arc of a circle यहाँ पर यह देखिए यहाँ पर मैं 6 cm का यह लगा देता हूँ थोड़ा सा मैं उपर दिखा लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से यह दिखाए दे जाए ठीक है बच्चो यह यहाँ पर यह हमने 6 cm की arc हमने इसमें लगा दी है यह थोड़ा सा को मैं डार कर देता हूँ ताकि अच्छे से नजर आ जाए ठीक है AD equal 6 cm और C से अब D पर भी हम लेंगे जो इसमें गीवन है 4 cm ठीक है तो हम 4 cm परकार खोलेंगे यह open 4 cm के हम पास यह देखिए 4 cm ठीक है यहाँ पर and now with center C draw another take radius ठीक है take radius CD CD ठीक है draw another arc which intersect first arc at D जो D पर उसने intersect कर दिया है बच्छो अब हम क्या करेंगे अब हम इसको join करेंगे यहाँ पर देखिए बच्छो यहाँ पर मैं A से और B पर जहाँ पर यह arc आपस में intersect कर रही है इस point पर यहाँ पर यह पहले ऐसे लगा लीजिए sign सा बना लीजिए और इस पर हम एक यह arc यह join करेंगे ठीक है इस type से यह देखिए और अब C से भी आप इसको join कर दीजिए यहाँ पर यह देखिए यहाँ पर यह ले यह इस type से ठीक है बच्छो यह यहाँ से यह मैं इसमें बना रहा हूँ pencil के corner तूट गया है कोई दिक्कत नहीं से तो यहाँ पर यह देखिए ठीक है अब आपको करना क्या है D से A को join करना यह D हो गया और यह A हो गया इस type से आप इसको join करेंगे AD को और इसी परकार CD को भी यह आपको join करना यहां से लेके यहां तक ठीक है बच्चो यह देखिए तो this is required quadrilateral यह एक जो quadrilateral हमने बनाना था वो बन चुका है ठीक है बच्चो आप इसमें देख रहे हैं यह quadrilateral बन कर तयार हो गया है और आप आप इसमें चाहें तो step आप इसमें लिख सकते हैं जैसे जैसे इसमें बनाया है वैसे वैसे आपको इसमें लिखना है number one पर आपने क्या किया draw a line segment ac equal 7 cm यह इस परकार आप इसमें लिख सकते हैं draw ac equal 7 cm ठीक है बच्चो यहाँ पर draw ac equal 7 cm a line segment यहाँ पर मैं यह लिख देता हूँ ठीक है बच्चो लाइन segment इस टाइप से हम लिख सकते हैं अब number two पर क्या किया हमने number two पर a से b को हमने radius लिख ठीक है ठीक है with with center यहाँ पर मैं इसको कार देता हूँ with center b sorry with center a a से हमने लिया with center a and take radius a b equal 4.5 cm यहाँ पर cm मैं लगा देता हूँ यह देखें cm यहाँ पर आप नमबर थ्री पर हमने क्या किया नमबर थ्री पर with center c यहाँ पर लिखेंगे with center c and take radius take radius cb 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 कितने लिया हमने बच्चो यहाँ पर आप देख सकते हैं bc यह cb एकी बात है 5.5 cm ठीक है draw another arc यहाँ पर यह arc of a circle which intersect first arc first arc at b ठीक है बच्चो यहाँ पर यहाँ पर हमने second and third step इसमें लिख लिए सबसे पहले मैं इसमें लिख देता हूं जो इतने cm के ता 4.5 cm और bc जल था वो था 5.5 cm ठीक है बच्चो यह लिखना जरूरी होता है और यह 7 cm है यहाँ पर ad ad है 6 cm ठीक है बच्चो और cd है 4 cm इस टाइप से ठीक है बच्चो यह हमने लिख दिया है और यह number 3 अब number 4 पर आपने किया number 4 पर again ठीक है बच्चो यहाँ पर with center a ठीक है बच्चो with center a and take radius take radius take radius ad equal 6 cm draw an arc of a circle ठीक है बच्चो इस टाइप से आप ले सकते हैं आप number 5 पर देखे बच्चो यह कि कई स्कुलों में लिखवाते हैं कई में नहीं लिखवाते हैं मैं भी इसमें कोशिश करूँ गई सबी में लिखवाते हैं ठीक है आए फिफ्ट स्टेप में नहीं क्या किया with center c and take radius take radius bc sorry dc dc equal 4 cm draw another another second arc draw another arc आर्क लिख लीजिए ठीक है second की जूट नहीं है draw another arc of a circle which intersect first arc at d ठीक है बच्चो अब यहां पर last step में लिखेंगे join a b b c a d and c d ठीक है और last step यह आ गया a b c d is a required triangle ठीक है बच्चो इस परकार आप इस में लिखेंगे तो required quadrilateral sorry यह यह यहां पर ठीक है यह आपका बन गया है और यह देखिए बच्चो यहां पर यह बन चुक के त्यार हो गया है मैं इसको थोड़ा सा और अब देखिए यह देखिए ठीक है बच्चो यह था एक छोटा सा question मैं फिर कहता हूं कि यह आर्क यह जो step of construction है इसको अगर school में लिखवाते हैं तो आप लिखिए अदरवाइज मत लिखिए टाइम वेस्ट ना कीजिए आपको शिरफ पहले क्या करना रफ फिगर बनानी है और रफ फिगर से बनाकर एक fair फिगर बनानी है बस इतना ही आपको करना है ठीक है बच्चो यह question आपको कैसा ल यह थन्यवाद